हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए बहुत ही यूनिक रेसिपी लेकर के आए हैं। यूनिक के साथ साथ सबसे बड़ी बात तो यह है कि बहुत ही इजी रेसिपी भी है। bread pudding बनाने में बहुत ही आसान है और सभी सामान घर में हमारे पास में उपलब्ध होता है। तो फ्रेंड्स, आइए bread pudding बनाना स्टार्ट करते हैं। bread pudding बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है ब्रेड की स्लाइस। हमने यहाँ पे वाइट ब्रेड ली है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। और सबसे पहले हम जो इसके कॉर्नर्स हैं वो कट कर लेंगे। हमने यहाँ पे रेगुलर ब्रेड ली है, आप चाहें तो सैंडविच ब्रेड भी ले सकते हैं। देखिए, इसी तरह से सभी ब्रेड स्लाइस को हम तैयार कर लेंगे। pudding बनाने के लिए हमारी ब्रेड बिल्कुल रेडी है। सबसे पहले हम ब्रेड के पीस कर लेंगे। साइड्स तो हमने कट कर ली हैं, अब हम इस तरह से ब्रेड के पीस कर लेंगे। ज़्यादा छोटा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हमारी ब्रेड जो है वो छोटी ही है, बहुत बड़े साइज़ की नहीं है। ब्रेड को भी हमने कट कर लिया है। अब कट करी हुई ब्रेड को हम साइड में रख देंगे। bread pudding बनाने जा रहे हैं, इसलिए हमने ली है यहाँ पे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम डाल देंगे एक लीटर दूध। दूध आप कैसा भी ले सकते हैं, ठंडा, गर्म, और थोड़ा सा आधी कटोरी जितना दूध हमने अलग रख लिया है। गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे। गैस के फ्लेम को हमने ऑन कर लिया है। दूध को इस तरह से चलाते हुए हम गर्म कर लेंगे। दूध बॉईल होने को आ गया है। अब हमने जो अलग दूध रखा था कटोरी के अंदर, इसमें दो से ढाई चम्मच हम कॉर्नफ्लोर मिला देंगे। आप कस्टर्ड पाउडर भी मिला सकते हैं, पर कस्टर्ड पाउडर मिलाने से फ्लेवर और कलर दोनों चेंज हो जाएँगे। मैंने ढाई चम्मच यहाँ पे कॉर्नफ्लोर मिला दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूध में कॉर्नफ्लोर बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसको एक बार साइड में रख देंगे। कॉर्नफ्लोर डालने से पहले हम डालेंगे दूध में चीनी, क्योंकि दूध जो है वो फीका है, ब्रेड भी फीकी होती है, इसलिए हम यहाँ पे चीनी डालना स्टार्ट कर रहे हैं। हम यहाँ से छः से सात चम्मच चीनी डालेंगे। हमने यहाँ पे छः चम्मच चीनी डाल दी है। एक बार इसको मिक्स कर लेते हैं, टेस्ट करके देख लेंगे। अगर दूध अच्छा मीठा हो गया है तो ठीक है, वरना एक चम्मच चीनी और ऐड कर देंगे। इस स्टेज पर अगर आप चाहते हैं तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं या कोई भी एसेंस डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए। हमने यहाँ पे कुछ भी नहीं डाला है, ना इलायची पाउडर डाला है, ना कोई भी एसेंस डाला है। आज हम जो bread pudding बनाने जा रहे हैं वो बहुत ही यूनिक है।
देखिए, चीनी बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब हमने जो कॉर्नफ्लोर तैयार करके रखा था थोड़ा थोड़ा करके हम दूध में डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और लगातार मिक्स करते रहेंगे ताकि लम्स ना बने। देखिए, दूध गाढ़ा होने लग गया है। इसको इस तरह से हिलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे चिपकने लग जाएगा। देखिए, दूध में बॉईल आने लग गया है, दूध बहुत अच्छे से गाढ़ा भी हो चुका है। आप इस स्टेज पर टेस्ट भी करके देख सकते हैं, अगर आपको मीठा कम लगता है तो एक से दो चम्मच चीनी और ऐड कर सकते हैं। अभी हम एक से दो मिनट इसको इसी तरह से पका लेंगे। देखिए, कितना बढ़िया से दूध गाढ़ा हो गया है। देखिए, कॉर्नफ्लोर वाला दूध एकदम रेडी हो चुका है। गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और 10 मिनट के लिए हम दूध को ठंडा होने देंगे। एक बात का ध्यान रखें कि दूध को बीच-बीच में इस तरह से चलाते रहें, नहीं तो इसमें ऊपर पपड़ी आ जाएगी और गांठें बन जाएंगी। देखिए, कॉर्नफ्लोर वाला दूध एकदम रेडी हो चुका है, काफ़ी हद तक ठंडा भी हो गया है और आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा हो गया है। बिल्कुल इसी तरह से हमें दूध को गाढ़ा रखना है, पतला बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो हमारी pudding जो है वो अच्छे से सेट नहीं हो पाएगी। आइए bread pudding बनाना स्टार्ट करते हैं। bread pudding बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है एक डिश। अगर आपके पास में डिश नहीं है तो आप एक स्टील की थाली किनारे वाली ले सकते हैं या केक मोल्ड भी ले सकते हैं। आज हम bread pudding रोज़ फ्लेवर में बनाएंगे। रोज़ फ्लेवर में बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है रोज़ शरबत। अगर आपके पास में शरबत नहीं है तो आपके पास में फूड कलर हो तो आप चाशनी बना करके भी इस तरह से सिरप तैयार कर सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और बिल्कुल नए डिज़ाइन की ये हम आपके लिए rose pudding लेकर के आए हैं। बहुत आसान रेसिपी है। देखिए, हमने यहाँ पे सबसे पहले एक चम्मच रोज़ सिरप डाल दिया है। अब हम डाल देंगे थोड़ा सा तैयार किया हुआ दूध। हल्का सा इसको इस तरह से फैला देंगे। अब तैयार की हुई ब्रेड स्लाइस को हम इसमें इस तरह से लगाना स्टार्ट करेंगे। वापस से तैयार किया हुआ दूध डाल देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत थोड़ा सा डालना है। वापस से ब्रेड स्लाइस लगा देंगे। देखिए, दूसरी लेयर हमने ब्रेड की लगा दी है। वापस से तैयार किया हुआ दूध डाल देंगे। अब रोज़ सिरप डाल देंगे। वापस से ब्रेड स्लाइस लगा देंगे।
वापस से तैयार किया हुआ कस्टर्ड वाला दूध डाल देंगे। इस तरह से स्पून से फैला देंगे। वापस से एक लेयर और लगा देंगे। हमने सभी ब्रेड की स्लाइसें लगा दी हैं और ऊपर से तैयार किया हुआ दूध भी हमने डाल दिया है। कितने बढ़िया से हमारी pudding बनके रेडी हो रही है। वापस से रोज सिरप डाल देंगे। bread pudding की एक खासियत और है कि आप इसको जिस भी फ्लेवर में बनाना चाहते हैं, उस फ्लेवर में आप इसको बना सकते हैं। अगर आप यहाँ पे चॉकलेट फ्लेवर पसंद करते हैं तो चॉकलेट फ्लेवर में भी इसको तैयार कर सकते हैं। अब हमने ली है एक कटोरी तैयार की हुई क्रीम। क्रीम को भी हम ऊपर से लगा देंगे, बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप ऐसे ही रखना चाहते हैं तो आप इसको आठ से दस घंटे के लिए फ्रिज में रख दें, ताकि pudding बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। और अगर आप क्रीम लगाना चाहते हैं तो ऊपर से इसमें इस तरह से क्रीम लगा दीजिए। क्रीम हमने पहले से तैयार करके रखी है। देखिए, क्रीम लगाने के बाद हमने क्रीम को बिल्कुल एक सा कर दिया है। अभी हम इसको इसी तरह से आठ से दस घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। bread pudding रेडी हो चुकी है, दस से बारह घंटे कंप्लीट हो चुके हैं। हमने यहाँ पे लिया है गार्निशिंग के लिए तीन से चार चम्मच नारियल का बुरादा। एक चम्मच हमने यहाँ पर लिया है गुलाब का शरबत। गुलाब के शरबत को नारियल के बुरादे में डाल करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें जिस चीज़ से डेकोरेट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे नारियल का बुरादा लिया है, ये बहुत ही आसान तरीका है और सभी के घर में बहुत आसानी से मिल भी जाता है। अगर आपके पास में रेड वाली चेरी है तो आप चेरी से भी कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट से भी कर सकते हैं। pudding बनाई है और घर पे बनाई है तो आपको जैसा मन करे वैसे आप उसको गार्निश कर सकते हैं। रोज़ सिरप को हमने नारियल के बुरादे में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और गार्निशिंग के लिए बिल्कुल रेडी है। थोड़ा सा हमने यहाँ पे पिस्ता कट करके रखा है। आप चाहें तो काजू या बादाम भी ले सकते हैं या सूखे हुए गुलाब की पत्तियाँ भी ले सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से हमारी pudding बनके रेडी हुई है। अब आप जैसा चाहें वैसा डिज़ाइन कर सकते हैं। हम इस पर सिंपल कट लगा लेंगे। बिल्कुल हल्का हल्का हमें इस पर नाइफ टच करना है। हमने pudding के ऊपर नाइफ से कट लगा लिया है। अब हमने जो नारियल का बुरादा तैयार करके रखा है, इससे हम इसको गार्निश कर देंगे। जैसा चाहें वैसा गार्निश कर सकते हैं।
देखिए कितनी सुंदर bread pudding बनके तैयार हुई है। लुकिंग में बहुत ही बढ़िया लग रही है और यकीन मानिए टेस्ट में भी इतनी ही टेस्टी है। और सबसे बड़ी बात तो है हमने कितने कम सामान से कितना आसानी से घर पे bread pudding को तैयार कर लिया है। अब कट करा हुआ पिस्ता भी लगा देंगे। देखिए कितनी सुंदर bread pudding बनके तैयार हुई है। हमने गार्निश भी कर दी है। आइए अब हम आपको पीस कट करके दिखाते हैं। देखिए कितनी सॉफ्ट pudding बनके तैयार हुई है। देखिए कितने बढ़िया से पीस निकल के आया है। कितनी बढ़िया pudding बनके रेडी हुई है। केक से भी ज़्यादा बढ़िया लग रही है। तो फ्रेंड्स, bread pudding बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.